जुल्सा देने वाली गर्मी के बीच आखिरकार आज मौनसून केरल पहुंच गया है वो भी इस बार एक जून से तीन दिन पहले ही इंडियन मेटरोलोजिकल डिपार्टमेंट ने मौनसून आने की आधिकारिक गोशना की है अब अगले 24 घंटे के मौनसून के केरल में चाने की उमीद है आज केरल सहिद दक्षिन के तटवर्ती इलाकों में बारिश शुरू हो गई है इस बारे में मौसम वेग्यानिकों ने बताया कि अगले 24 घंटे में केरल के कुछ भागों में तेज बारिश होगी जबकि तमिलनाडू बंगाल की खाड़ी और अंडमान सागर के बाकी भागों में तेस्ट बारिश के असार हैं मौसम वेग्यानिकों के अनुसार समय से पहले मौनसून आने का असर देश की अर्थ व्यवस्ता पर भी दिखता है क्योंकि देश के आधे से अधिक आबादी कुरूशी पर निभर हैं खारिफ की फसल गन्ना जूट आदी ए 20 दिन में अच्छी प्री मौनसून बारिश हो सकती है वहीं मुंबई में 5-6 जून तक मौनसून के पहुँचने की संभावना है जुलाई और अगस्त में मध्यभारत में बारिश होगी